हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Studycoach91 यूट्यूब चैनल में। दोस्तों 14 नवंबर 2022 को bteup सचिव सर के द्वारा एक ऑफिशियल नोटिस भेजी गई है। इस नोटिस में क्या है, आप लोग को इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। वीडियो के साथ आप सभी लोग पूरा अंत तक बने रहिएगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिले, कुछ जो है जानकारी मिले, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अदरवाइज इस वीडियो को आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं। और अगर आप लेटेस्ट अपडेट को पहले पाना चाहते हैं तो आप सभी लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल के लिंक से टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। यहाँ पर अगर बात करें इस नोटिस के विषय की, तो विषय दी गई है परीक्षा जून 2022 में अनुचित साधन के प्रयोग में आरोपित विद्यार्थियों के समिति के समक्ष उपस्थिति या सुनवाई के संबंध में। ठीक है, जो भी स्टूडेंट्स जून 2022 के परीक्षा में शामिल थे और वो यूएफएम के अंतर्गत पकड़े गए थे, उनकी जो है सुनवाई के संबंध में इस नोटिस को जारी किया गया है। देखते हैं इसको विस्तार से अच्छे तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एक जो है पत्रांक संख्या दी गई है जो कि 11 नवंबर 2022 को जारी किया गया था। ठीक है, तो उसके अनुक्रम में जो है अनुचित साधन के प्रयोग में आरोपित विद्यार्थियों की सुनवाई जो है वो 22 नवंबर 2022 से लेकर के 26 नवंबर 2022 तक जो है वो निर्धारित की गई है। उपरोक्त विषय में अवगत कराना है कि वार्षिक परीक्षा जून 2022 या सम सेमेस्टर परीक्षा या विशेष बैक पेपर परीक्षा या multi point entry and credit system परीक्षा जून 2022 में अनुचित साधन के प्रयोग में आरोपित हुए विद्यार्थियों की सुनवाई हेतु क्षेत्रवार निम्नवत तिथि जो है वो निर्धारित की गई है। जितने भी स्टूडेंट्स यूएफएम के अंतर्गत पकड़े गए हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए अलग-अलग जोन के लिए अलग-अलग डेट को जो है निर्धारित किया गया है। जिस भी जोन से वो छात्र बिलोंग करते हैं उस डेट को जो है उनको बोर्ड पर पहुंचना होगा, जो डेट बताई जा रही है। यहाँ पर देखिए पश्चिमी क्षेत्र के जो है टोटल 47 संस्थाओं में 73 विद्यार्थी ऐसे हैं जो यूएफएम के अंतर्गत पकड़े गए हैं। इन सभी स्टूडेंट्स को 22 नवंबर 2022 को 11 बजे जो है बोर्ड में उपस्थिति होना है। ठीक है, उसके बाद में बुंदेलखंड जोन के जो है 33 संस्थाओं में 57 विद्यार्थी हैं जो यूएफएम के अंतर्गत पकड़े गए हैं। इन सभी स्टूडेंट्स को 23/11/2022 को 11 बजे जो है बोर्ड में उपस्थित होना है और वहां पर जो है इनकी सुनवाई होगी यूएफएम के अंतर्गत। ठीक है, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप सभी लोग अपने कॉलेज से जो है एक बार राय ज़रूर लें कैसे क्या करना है। ठीक है, अब देखिए इसके बाद में मध्य क्षेत्र की अगर बात करें तो 26 संस्थाएं हैं जिसमें से 45 स्टूडेंट्स हैं जो यूएफएम के अंतर्गत पकड़े गए हैं। ये स्टूडेंट्स 24 नवंबर 2022 को 11 बजे जो है बोर्ड में उपस्थिति होंगे। उसके बाद में पूर्वी क्षेत्र की अगर बात करें तो पूर्वी क्षेत्र के 22 संस्थाएं हैं और यहाँ पर जो है 33 विद्यार्थी हैं जो यूएफएम के अंतर्गत पकड़े गए हैं। ये स्टूडेंट्स 25 नवंबर 2022 को जो है 11 बजे बोर्ड में उपस्थिति होंगे। ठीक है, ये जानकारी आपको जो है अपने कॉलेज से भी मिल गई होगी अगर आपका यूएफएम लगा हुआ है तो। ठीक है, ज़्यादा जानकारी के लिए बोर्ड पे जो है क्या होगा यूएफएम जितने भी स्टूडेंट्स का लगा हुआ है, ठीक है, वो सभी स्टूडेंट अपने कॉलेज में कांटेक्ट करके इसके बारे में विस्तृत जानकारी लें। ठीक है, और क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है वहाँ पर, ये सभी चीज़ें जो है आप लोग को अपने कॉलेज से कांटेक्ट करके पूरी जो है अच्छे तरीके से समझ लेनी है।
उसके बाद में यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट में दी गई है, संस्था प्रधानाचार्यों को निर्देशित किया जाता है कि अपने जोन के अनुसार निर्धारित तिथि व समय पर संबंधित विद्यार्थियों को परिषद कार्यालय में उपस्थित होने हेतु अपने स्तर से सूचित करना सुनिश्चित करें। ठीक है, यहाँ पर एफ आर खान जो कि बीटीयूपी के सचिव हैं उनका सिग्नेचर हुआ है। तो भाई आपके कॉलेज से भी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी, अगर जिन भी स्टूडेंट्स का जो है यूएफएम लगा था, ठीक है, उन सभी स्टूडेंट्स को किस डेट को किस जोन के स्टूडेंट्स को उपस्थिति होना है बोर्ड पे, आप सभी लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो दोस्तों यही जो है ऑफिशियल नोटिस में आ रहा है। अगर दोस्तों और कोई अपडेट मिलता है तो मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। अगर कोई आपका डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट करके पूछे। और बाकी दोस्त आप जो है लेटेस्ट अपडेट को पहले पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बाकी दोस्त मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में किस नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।